वैसे काफ़ी टाइम से मैं इस टॉपिक के ऊपर बात करना चाहता था। जैसे कुछ लोग व्हाट्सएप के ऊपर, Facebook के ऊपर एक पोस्ट शेयर करते रहते हैं कि इतने रुपए जो हैं अगर तुमने मंदिर में दान कर दिए, इसकी जगह अगर तुम यहाँ लगाए होते या इन गरीबों को दिया होता तो पता नहीं इनका क्या हो गया होता। जैसे वो लोग वहीं मंदिर में बैठे थे और उनको पता था एग्जैक्ट कितने रुपए जा रहे हैं और उनको ये पता था कि दान में जो रुपए जाते हैं मंदिर में उनका कुछ यूज़ होता नहीं है। देखो, मैं उन लोगों से यही कहने वाला हूँ, तुम अपना जो ज्ञान का ये जो स्रोत तुम मानते हो व्हाट्सअप यूनिवर्सिटी या Facebook यूनिवर्सिटी, भाई इससे बाहर निकलो, इससे एक प्रैक्टिकल लाइफ भी है, उसमें आकर देखो, तुम्हें पता चलेगा एक्चुअल में चीज़ें होती क्या है। ISKCON पर भद्दी लाइन बोलना, उसका मजाक उड़ाना, ऋषि मुनि सेक्स के लिए संस्कृति का यूज़ करते थे, ऐसी लाइन बोलकर अपने आप को कूल ड्यूड दिखाने की कोशिश करने वाली Surleen Kaur अपने आप को बहुत ज़्यादा लिबरल समझती है। और इस सो कॉल्ड फेमिनिस्ट को यही लगता है कि धर्म के ऊपर मजाक कर देना और देश के ऊपर कुछ बोल देना, उसका मजाक उड़ा देना, यही एक कॉमेडी है। मुकेश खन्ना जी ने सही कहा था।
Can you change it for the for the name of for the sake of अभिव्यक्ति की आज़ादी? कि मैं इस देश में रह रहा हूँ जब बोलने की आज़ादी है, अभिव्यक्ति करने की आज़ादी है, तो क्या आप हमारे हिस्टोरिकल कैरेक्टर्स को, माइथोलॉजिकल कैरेक्टर्स को चेंज कर दोगे? नहीं होगा। और मैं एक कदम आगे बढ़कर, मैंने ये पहले भी कहा था, आज भी कह रहा हूँ, आप किसी और धर्म, किसी और संप्रदाय में करके बताओ, तलवारें निकल आएंगी यूं तलवारें। आप मुस्लिम धर्म में करके बताओ, क्रिश्चियन धर्म में करके बताओ, सिखों के धर्म में करके बताओ, तलवारें निकल आएंगी। आप हिंदू धर्म में क्यों कर सकते हैं हम लोग? क्योंकि हम लोग सहिष्णु हैं। हम मोहम्मद गजनवी को सत्रह बार आने देते हैं, सोलह बार आते हैं उसको छोड़ देते हैं, सत्रहवीं बार आता है पृथ्वीराज चौहान को गिरफ्तार कर देता है, उनको मार देता है। ये हमारी गलती है। आज नहीं चलेगा वो सब।
So called feminist Surleen Kaur को इसी में कॉमेडी दिखती है, सेक्स की बात करना, पोर्न की बात करना, अंडरगारमेंट की बात करना, शायद उसके दिमाग में यही कचरा भरा हुआ है और वह यही बोलने के लिए आती है स्टेज पर।
तो यही मेरा आज का टॉपिक है, पॉर्न।
चलो अभी फोन बंद कर दो, यहाँ देखेंगे।
अब इन जैसे सो कॉल्ड फेमिनिस्ट और सो कॉल्ड लिबरल जो अपने आप को stand-up comedian समझते हैं, उनको कॉमेडी के नाम पे तो कुछ आता है नहीं, तो ये क्या करते हैं, इनको कुछ लाइन नहीं मिलती तो देश के ऊपर या धर्म के ऊपर बोलना स्टार्ट कर देते हैं, या फिर वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के ऊपर कुछ बोलना स्टार्ट करते हैं।
ऊपर से हम हैं हिंदुस्तानी संस्कारी, ओ my God संस्कार। धन्य हो हमारे ऋषि मुनि जिन्होंने थोड़ी सी संस्कृत यूज करके अपने बड़े बड़े कांड छुपाए हैं। कामा सूत्रा।
अरे नहीं होती कॉमेडी तो छोड़ दो यार, किसी ने कोई ज़बरदस्ती नहीं की, तुम्हारे बस की नहीं है ये चीज़ें।
बेटा तुमसे ना हो पाएगा।
और जो बहुत सारे जो ये बहुत सारे लोग ठहाके लगा के हंस रहे थे ऐसे घटिया चीज़ों के ऊपर, तुम इन लोगों को देखोगे तो तुम्हें घिन नहीं आएगी, क्योंकि इनकी इतनी सड़ी हुई सोच है, खुद भी अब ये सड़ने लगे हैं। तुम इन लोगों को दूर से ही पहचान लगोगे कि ये महान जैसे चूतिए कैसे दिखते हैं। और जब इन पर आरोप लगते हैं कि तुम लोगों ने देश के ऊपर या फिर धर्म के ऊपर ऐसी घटिया टिप्पणी की है, तो ये लोग अपना विक्टिम कार्ड ओपन करते हैं कि कहते हैं कि हमें फ्रीडम ऑफ स्पीच है, हमें फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है। क्या हमारी फ्रीडम ऑफ स्पीच ख़त्म हो गई है? अपने हमारा फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन ख़त्म कर रहे हो। फ्रीडम ऑफ स्पीच का क्या ये मतलब है कि देश के विरुद्ध बोलना स्टार्ट करो? फ्रीडम ऑफ स्पीच का क्या ये मतलब है कि धर्म के विरुद्ध बोलना स्टार्ट करो? फ्रीडम ऑफ स्पीच का क्या ये मतलब है प्रधानमंत्री को तुम गाली देना शुरू कर दो? ये लोग जो अपने माँ बाप के सगे नहीं हुए वो तुम्हारे क्या सगे होंगे? अगर तुम लोग इनको आइडल मान के फॉलो करते हो तो एक बात सच है कि तुम्हारा इस दुनिया में कुछ हो नहीं सकता। तुम दुनिया में कुछ करना तो दूर की बात है, तुम एक मजाक बन के रह जाओगे जैसे ये लोग बन के रह गए हैं। So called feminist Surleen Kaur, जिसको ये भी नहीं पता ISKCON है क्या, जो अभी फ़िलहाल पेंडेमिक चल रही है उसमें पाँच करोड़ लोगों को जो ये भोजन करा रहा है, कितना ज़बरदस्त काम कर रहे हैं, या इस चीज़ के बारे में नहीं पता, उस जो वो अच्छाई कर रहे हैं उसका कुछ नहीं पता इनको। सिर्फ और सिर्फ इनके दिमाग में जो गंद भरा हुआ है, सिर्फ और अपने मुंह में जो गंद लेके आते हैं उसे वो बोलना शुरू करते हैं। अबे कुछ बोलने से पहले कुछ सोच भी लिया करो। और Surleen Kaur और कुणाल कामरा जैसे लोगों के ऊपर तो इतने जैसे वीडियोज़ बनने लगे हैं, लोग उनका मजाक उड़ाने लगे हैं। उनके ऊपर दो लाइनें मैंने भी लिखी हैं। कभी कभी सोचता हूँ क्या सोचकर दुनिया में आए थे ये लोग, कभी कभी सोचता हूँ क्या सोचकर दुनिया में आए थे ये लोग, कोई भी आता है इनको बजा कर चला जाता है, जैसे समझ रखा हूँ इनको ढोल। से मुझे बोलना बहुत ज़्यादा था, लेकिन क्या करूँ, एक वुमन है, रिस्पेक्ट है, हमें जो हमारी संस्कृति सिखाती है किसी औरत के बारे में गलत बोलने से, तो आज उसी को लेकर इसको कुछ बोल नहीं रहा हूँ। लेकिन कुणाल कामरा भी बाकी है, उसके प्रति कोई रिस्पेक्ट नहीं है भाई। वो तो एक लड़की, लड़की नहीं है ना, वो लड़की नहीं है, उसका तो हम अगली वीडियो में देखेंगे। खैर बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।